हेलो फ्रेंड्स, मैं तृप्ति, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Besan ki barfi. त्यौहार आ रहे हैं, त्यौहार पर हम घर पर मिठाई बनाते हैं और Besan ki barfi एक ऐसी मिठाई है जिसको बनाना भी आसान है और खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। बस इनको बनाते वक्त हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, नहीं तो ये बर्फ़ी हार्ड भी बन सकती है। तो आज मैंने बिल्कुल सॉफ्ट बर्फ़ी बनाकर तैयार की है और मैं पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बताऊंगी कि घर पर सॉफ्ट Besan ki barfi कैसी बनाया जाए। तो आइए फ्रेंड्स, इसको बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है, लेकिन गैस अभी बंद है। इसमें हम पहले Besan डालेंगे। तो मैं इसमें दो कप Besan डाल रही हूँ। अगर आप कटोरी के नाप से लेते हैं तो उसी कटोरी के नाप से सभी चीज़ों को आपको लेना होगा। तो मैंने कप से लिया है, इसलिए मैंने दो कप Besan लिया है। अगर आप कटोरी से लेते हैं तो दो कटोरी Besan ले लीजिए। और दो कटोरी Besan में हमें एक कटोरी घी डालना होगा। तो मैंने कप से लिया है, तो मैंने दो कप Besan में एक कप घी डाल दिया है। और घी और Besan को मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस को ऑन कर लेंगे, लेकिन फ्लेम को हमें लो ही रखना है। हम लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए बनाएंगे। Besan ki barfi बनाते वक्त हमेशा इस बात का ध्यान रखना है कि Besan को हमें बहुत अच्छे से रोस्ट करना है। अगर Besan अच्छे से हम नहीं भूनेंगे तो जब बर्फ़ी बन के तैयार होगी तो उसमें Besan का कच्चा टेस्ट आएगा। इसको भूनने में हमें पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे, क्योंकि हम इसे लो फ्लेम पर भून रहे हैं। आप चाहें तो इसे मीडियम फ्लेम पर भी भून सकते हैं, टाइम थोड़ा कम लगेगा, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगी कि आप लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए भुनें। और अब आप देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं है और जो हमारा मिक्सचर है वो थोड़ा सा और ज़्यादा गीला हो गया है, क्योंकि घी इसमें से धीरे-धीरे निकलने लगा है। अभी आप देखिए मैं कढ़ाई को पकड़ कर बना रही हूँ, क्योंकि अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा है, लेकिन धीरे-धीरे जैसे जैसे पतला होता जाएगा इसको चलाना और भी आसान हो जाएगा और ये बहुत ज़्यादा लाइट हो जाएगा। और अब आप देखिए हमारा जो मिक्सचर है वो काफ़ी लाइट हो चुका है और मैं बिना कढ़ाई को पकड़े आसानी से एक हाथ से चला पा रही हूँ और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। वीडियो में आपको नहीं पता लग रहा होगा, लेकिन जब सामने से आप ये बर्फ़ी बनाएंगे तो आपको पता लगेगा कि इसका कलर धीरे-धीरे ब्राउन होने लगता है। तो मेरे को चलाते हुए पंद्रह से सोलह मिनट हो चुके हैं और इसका कलर भी काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। तो जब कलर चेंज हो जाए तब आप इसमें कलर या फिर हल्दी मिला सकते हैं। तो मैंने इसमें हल्दी मिलाई है, आप हल्दी की जगह कलर भी डाल सकते हैं, लेकिन हल्दी डालने से इसके टेस्ट में कोई अंतर नहीं आएगा, क्योंकि हम इसमें बाद में इलायची का पाउडर डालेंगे तो हल्दी का टेस्ट नहीं आता है। तो मैंने इसमें एक चुटकी हल्दी डाली है, बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं डालेंगे।
हल्दी डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और एक से दो मिनट के लिए और हम इसे पका लेंगे। तो अब आप देखिए इसका बहुत अच्छा कलर आ गया है। तो अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और बंद करके इसे एक से दो मिनट के लिए चला लेंगे, नहीं तो हमारा जो बेसन है वो जल सकता है क्योंकि कढ़ाई अभी बहुत ज़्यादा गर्म है। तो गैस को बंद करने के बाद मैंने इसे एक से दो मिनट के लिए चला लिया है और अब हम इस मिक्सचर को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम चाशनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने पतीला लिया है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ डेढ़ कप चीनी। अगर आपने कटोरी से बेसन और घी लिया है तो आप डेढ़ कटोरी चीनी डाल दीजिए। और अब हम डाल देंगे इसके अंदर पानी। तो जितनी हमने चीनी ली है उसका आधा पानी डालेंगे। तो मैं इसमें थ्री फोर्थ कप पानी डाल रही हूँ। और अब हम गैस को ऑन कर देंगे और चीनी को घुलने देंगे पहले। तो चीनी घुल चुकी है और अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे बीच-बीच में चलाते हुए बनाएंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि इसमें एक तार न बनने लगे। बेसन की बर्फ़ी के लिए हमें एक तार की चाशनी चाहिए होती है। और अब मैं इसके अंदर डाल दूंगी इलायची का पाउडर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा बर्फ़ी में। तो मैं इसमें एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। इलायची का पाउडर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाशनी को बनने में सात से आठ मिनट लग जाते हैं। चाशनी हमें बिल्कुल परफेक्ट बनानी है। अगर चाशनी पतली रह जाएगी तो हमारी बेसन की बर्फ़ी ठीक से जमेगी नहीं और काफ़ी टाइम लगेगा उसको जमने में। और अगर बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी तो जो हमारी बर्फ़ी है वो काफ़ी हार्ड बन जाएगी। इसलिए सॉफ्ट बर्फ़ी बनाने के लिए हमारी चाशनी बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। तो अब हम चेक कर लेते हैं, इसको पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं। तो देखिए इसमें एक तार बनने लगा है। तो जब एक तार बनने लगे तो गैस को बंद कर देंगे और चाशनी को एक बार चला लेंगे। और अब जो हमारा ये बेसन है वो ठंडा हो चुका है, तो एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसके अंदर चाशनी को डालेंगे। लेकिन उससे पहले जिस भी बर्तन में हम बर्फ़ी को जमाने वाले हैं उसे पहले अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि चाशनी डालने के बाद फटाफट बेसन जमने लगता है। और अब हम बेसन के अंदर चाशनी डालेंगे। तो मैं सारी चाशनी इसके अंदर डाल दे रही हूँ और चाशनी डालने के बाद इसे हमें फटाफट से चलाना है। जैसे जैसे हम चलाते जाएंगे वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जाएगा। तो आप देखिए मैं इसे लगातार चला रही हूँ और अब देखिए ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो थोड़ा गाढ़ा हम इसे और होने देंगे।
और अब मैं इसे ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करूँगी क्योंकि फिर ये कढ़ाई में जमना शुरू हो जाएगा। तो अब हम इसे प्लेट में डाल देंगे जो हमने ग्रीस करके रखी है। तो पूरे मिक्सचर को इस प्लेट के अंदर डाल देंगे और अब हम इसे टैप कर लेंगे। इससे ऊपर वाली जो सरफेस है वो भी इवन हो जाएंगी और जो भी एयर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे। और फिर हम इसे कटे हुए ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। मैं इसके ऊपर कटे हुए पिस्ता डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसके ऊपर बादाम भी डाल सकते हैं। और अब आप देखिए जब मैं इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ तो ये ऑलरेडी सेट हो चुका है। इसको सेट होने में सिर्फ तीन से चार मिनट लगते हैं, फटाफट ही सेट हो जाता है। लेकिन हम हाथों से इस तरीके से प्रेस कर देंगे ताकि ड्राई फ्रूट्स हमारे अंदर चले जाएं। और अब मैं आपको काट के दिखा रही हूँ Besan ki barfi के पीसेस। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, छोटे भी काट सकते हैं, बड़े भी काट सकते हैं। और आप देखिए कितनी आसानी से कट रहा है क्योंकि हमारी बर्फ़ी बिल्कुल सॉफ्ट बनी है। तो मैंने जो बातें आपको बताई हैं बर्फ़ी बनाते वक्त, उस बातों का ध्यान रख के आप बनाइए, आपकी बर्फ़ी भी बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.